देश के कितने महान सपूतों ने अपनी जानें गंवाई, किसके लिए गंवाई, क्यों गंवाई? जब तेईस साल का नौजवान Bhagat Singh फांसी चूमा तो किसके लिए चूमा था, किन कारणों से चूमा था, क्या कहा था तब? कहा था उनके अगर चिट्ठियों को पढ़ें, उनकी एक चिट्ठी में आता है कि मां, काले जो अंग्रेज हैं वो शायद चले जाएं, लेकिन देश को जो असली आजादी चाहिए वो हो सकता है ना मिले। उनकी ऐसी चिट्ठियों में, उनकी वाणी में ये बात आई। जब मैं आज देखता हूं, चूंकि लॉयर हूं, पूरी की पूरी जो व्यवस्था है, जैसे पुलिस है, उसकी जो अकाउंटेबिलिटी है वो जनता के प्रति, संविधान के प्रति, कानून के प्रति नहीं है। उनकी अकाउंटेबिलिटी किसके प्रति है? हायरार्किकली अपवर्ड्स अगर आप पॉलिटिशियंस के ऊपर जाएं तो वहां से है। अगर वहां से एक आदेश आ गया तो आज भी आप अंदर पकड़ के भेज दिए जाएंगे। देश में बहुत बदलाव करना है, बहुत बदलाव करना है। जब हम कहते हैं कि इस झंडे की आन शान झुकने नहीं देंगे, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यह नहीं है कि जो समस्याएं दिखें, जो भ्रष्टाचार दिखे, उसकी चर्चा ही नहीं करें हम। शब्दों से, शब्दों के लिमिटेशंस हैं। शब्दों से क्या होगा? शब्दों की मास्टरी आप कर लीजिए। हम में से कई ऐसे अच्छे ऑरेटर्स हैं, उन, उनके आगे तो हम कुछ भी ना बोल पाए, लेकिन शब्दों से परे कृत्य में अगर आपने मुझे दायित्व दिया है, क्षेत्र का विधायक बनाया है, तो इसलिए नहीं बनाया कि मैं एक अपना एनवायरनमेंट ऐसा क्रिएट करूं कि जनता से मिलना बंद कर दूं। जो वादे हमने किए, इलेक्शन मैनिफेस्टो, पहली बार ऐसी सरकार आई जिसने कहा कि election manifesto is contractual obligation. बहुत बड़ी बात है ये, पैराडाइम शिफ्ट है कि जो इलेक्शन मैनिफेस्टो है, जो उसमें कहा गया, लिखा गया, जिसके बलबूते पे आपने सत्ता पाई, उसका क्या महत्व क्या है उसका? अगर आप उसको पूरा नहीं करें तो क्या हो सकता है? तो पहली बार दिल्ली की सरकार ने, माननीय उप मुख्यमंत्री ने, अपने फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने स्पीच में विधानसभा के अंदर कहा कि कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन है manifesto. It's a big thing, it's a paradigm shift. वो नहीं, जुमलेबाजी नहीं कि हम कहें कुछ दें फिर कहें कि जुमला है। हर चीज का एक महत्व है।
जो भी जब जिस जिन आशाओं से आपने मुझे चुना, उन आशाओं के ऊपर अगर मैं खरा ना उतरूं तो क्या फायदा। सत्ता में जो आए हैं किसके लिए आए हैं? पैसा बनाने आए हैं या पैसा लुटाने आए हैं? बहुत बड़ा, चूंकि मैं तो आरती जी तो बहुत समय से राजनीति में है, मोंटी जी बहुत समय से राजनीति में है, मैं तो बहुत नया हूं, लेकिन जो मैं इसको अनुभव कर पाता हूं कि यहां पे यहां पे जो आप जन सेवा करने आए हैं उसमें त्याग ही त्याग चाहिए होता है। उसके अंदर इसको आप अगर सरल शब्दों में कह दें कि जी या तो अपना घर बचेगा या देश बचेगा, दोनों नहीं बच सकता। अगर आपको Bhagat Singh के सपने पूरे करने हैं, अगर Bhagat Singh के सपने अगर आपको पूरे करने हैं तो बहुत त्याग चाहिए। मैं आराम से सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहा था, लाखों रुपए बना रहा था वहां। अगर हम सत्ता के अंदर, राजनीति के अंदर आए, आई I T के बाद, लॉ करने के बाद M L A बन के जो चौबीस घंटे काम करने का जो अवसर मिला है, उसमें एक चीज समझ में आया है कि या तो देश बचेगा या परिवार बचेगा। तो मैं आपसे कमिट करता हूं आज फिर इस झंडे के नीचे कि मैं समर्पित हूं चौबीस घंटे इस काम को, देश सेवा में समर्पित हूं, और वो हर काम वो करूंगा जिसमें कि जिससे कि Bhagat Singh जैसे महान सपूतों के सपनों को पूरा कर सकूं। अगर कर सका, अगर शरीर देके भी कर सका, शरीर को त्याग करके भी कर सका, तो अपने आप को भाग्यशाली समझूंगा। साथियों, आज तक केंद्र में बैठे लोग भी यहां बैठे हैं जिनकी पार्टी बैठी है, और मैं भी दिल्ली में, आपकी सरकार है, आपने दी। मुझे लगता है कि कोहेसिवनेस, मोंटी जी यहां Counselor हैं, ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि Counselor, M L A, सांसद तीनों बैठ जाए। मैं ओपन ओपन इनविटेशन दे रहा हूं, तीनों बैठ जाए, बोले कि जी ये आपकी जिम्मेवारी है, मेरी जिम्मेवारी है, आपकी जिम्मेवारी है। अगर तीनों, जैसे कि आप देख लें, सांसद है, अब डी डी ए और पुलिस डायरेक्टली अकाउंटेबल है उनको, क्योंकि वो केंद्र के दोनों डिपार्टमेंट्स हैं। विधायक है, पानी, सीवर, साठ फुट की सड़कें मेरे से करवा लो, और बाकी अंदर की सड़कें, नालियां, पार्क, पार्किंग एम सी डी के जरिए करवाने। अगर हम तीनों बैठ जाएं, गलत तो नहीं कह रहा, कोई ज्यादा तो नहीं कह रहा मैं, मैं कह रहा हूं अगर तीनों बैठ जाएं, मैं हित में कह रहा हूं, अगर S D A का हित हो, क्षेत्र का हित हो इसमें, तो अगर हम तीनों बैठ जाएं और हम तीनों अपने अपने दायित्वों को समझ करके जनता की समस्याएं दूर करनी शुरू कर दें, मुझे लगता है कि पांच साल तो बहुत लंबा समय होता है, दो साल एक साल में हो जाएगा काम सारा।
इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज के, चूंकि इंदिरा जी आ गई हैं, हम उनको सुनने आए हैं आज तो नहीं <laughs> तो ये बहुत शुभ है आज का दिन। और अगर आज इस झंडे के नीचे हम इस प्रण को ले लें कि जी क्षेत्र की समस्याओं का खात्मा हम करके रहेंगे, ये बारिश का पानी जम जम जाना और हर साल यही समस्या होना और यही बार बार, मतलब आप सोचिए ना, पंद्रह साल से कोई एक पार्टी थी, उसके पहले पांच साल से कोई पार्टी थी, अभी भी सोमनाथ क्या झेल रहा है? सीवर की समस्या, पानी की समस्या, सड़क की समस्या, पार्किंग की समस्या। अरे ये फंडामेंटल प्रॉब्लम्स तो खत्म हो जाने चाहिए थे। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, ये इतने बड़े प्रॉब्लम्स नहीं है ये। अगर आपकी ईमानदार नीति है, अगर आप ईमानदारी से काम करते हैं, साल डेढ़ साल दो साल। सबको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। Bhagat Singh को याद रखिएगा, चंद्रशेखर आजाद को याद रखिएगा, अशफाक उल्लाह खान को याद रखिएगा। वो जो मुस्लिम रिलीजन में कहते हैं कि जी पुनर्जन्म नहीं होता, अशफाक उल्लाह ने क्या कहा, देखिए धर्म के, अशफाक उल्लाह खान जब फांसी पर चढ़ रहे थे तो अब लिखा है कि वैसे तो पुनर्जन्म मुस्लिम में नहीं होता, लेकिन खुदा अगर मिल जाए मुझे तो मैं कहूंगा एक बार भारत माता के गोद में फिर पैदा करना मुझे। कहां धर्म के नाम पे हम। बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत मुबारक, धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।
Thank you Somnath ji.